Only profite dot com में आपका स्वागत है। आइए nifty का चार्ट देखते हैं और इसमें आने वाली संभावनाओं के बारे में चर्चा करते हैं कि क्या-क्या इसमें मूव बन सकता है आने वाले वीक में और आने वाले समय में। तो ये देखिए nifty का डेली चार्ट हमने लगाया हुआ है। प्रीवियस वीडियो हमने चर्चा की थी कि nifty का ऊपर तक का टारगेट जो इंट्राडे के लिए बन रहा था वो 14,700 तक का बन रहा था, जो कि अचीव हुआ हमारा इंट्राडे टारगेट। अब हम बात करते हैं कि आने वाले टाइम में क्या इसमें मूव बन सकता है। तो आप ये देखिए कि nifty जो कर क्या रहा है, कंसोलिडेशन, मैंने कई बार आपको बताया कि कंसोलिडेशन फेज में है। तो इसमें आपको जो ट्रेडिंग डिसीजन है वो इंट्राडे में ज़्यादा आपको ट्रेड करने चाहिए, पोजिशनल ट्रेड कम करना चाहिए, क्योंकि इसमें गैप अप या गैप डाउन के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, किसी भी साइड में हो सकते हैं। ठीक है, हम price action को देखें कि price action क्या कह रहा है। तो ये देखिए, ये जो प्रीवियस डे का कैंडल बना है, ये कंप्लीटली इनडिसीजन कैंडल बना है, ऊपर भी गया और नीचे भी गया। ठीक है, और लास्ट में क्लोजिंग जो है वो जहाँ पे ओपनिंग हुआ था उसके आसपास में ही क्लोजिंग हुआ है, थोड़ा सा आगे पीछे हुआ है। तो ये क्या है कि इनडिसीजन है। बट अगर आपको बाइंग में करना है तो इसके लिए मैं छोटे टाइम फ्रेम में आपको दिखाना चाहूँगा। आप 15 मिनट का चार्ट देखिए, 15 मिनट के चार्ट में आप देख रहे हैं कि ये जो 700 से था, 14,700 जो जोन था, यहाँ से आपका एक रिजेक्शन आया हुआ है। देखिए मैं एक रिजेक्शन, रिजेक्शन का लॉजिक बता रहा हूँ क्यों ये रिजेक्शन आया है। कई बार क्या होता है कि देखिए अभी कोविड का सिनेरियो चल रहा है, थोड़ा सा प्रॉब्लम चल रही है, तो लोग ओवरनाइट पोजीशन 2 दिन का अगर वीकेंड हो तो वो लोग पोजीशन को कैरी नहीं करना चाहते हैं। तो ये जो हुआ है ये प्रॉफिट बुकिंग हुआ है कम्प्लीटली। ठीक है, तो ये प्रॉफिट बुकिंग हुआ है और ये प्रॉफिट बुकिंग कहाँ तक जाएगा, ये अगर आप देखेंगे छोटा सा तो ये डबल टॉप पैटर्न भी बना हुआ था। तो इस डबल टॉप का आपका टारगेट क्या बनना चाहिए, इस डबल टॉप का टारगेट आपका ये रेंज में, यानी कि ये आपका सपोर्ट जोन अब 14,500 से 14,550 के बीच में आपका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह वर्क करेगा। ठीक है, तो अगर यहाँ पे प्राइस आता है तो आपको यहाँ पे बाइंग अपॉर्चुनिटी के बारे में सोचना चाहिए। अगर 14,500 के नीचे अगर ब्रेक करता है तब आप इसमें सेलिंग के बारे में सोच सकते हैं। अगर आप बाइंग की बात करें तो बाइंग का जो आपका लेवल आएगा, फ्रेश जो क्लियर बाइंग जिसमें आपको अच्छा प्रॉफिट बन सकता है, वो बाइंग आपको बनेगा 14,700 के ऊपर। ये जो रेंज को अगर ब्रेक करता है तभी बाइंग बनेगी, अन्यथा इसमें अभी कंसोलिडेशन के चांसेस भी बन सकते हैं।
लेकिन अगर 14,700 को ब्रेक करता है तब आपका जो नेक्स्ट टारगेट आएगा वो 14,750, 14,800 और फाइनल टारगेट हमारा 14,900 का बनेगा, जो कि टफ रेजिस्टेंस एरिया है, तो वहाँ तक प्राइस जा सकता है। तो इन सब चीज़ों को आप ध्यान रखिए और ट्रेड कीजिए, ठीक है। ट्रेडिंग करेंगे आप, थोड़ा प्रैक्टिस करेंगे तभी आपको समझ में आएगा कि मार्केट में कैसे ट्रेड किया जाता है, कैसे आप करेंगे। तो इस वीडियो में आज के लिए इतना ही। बाकी देखिए मार्केट में कोई, मैंने बोला ना कि कंसोलिडेशन का फेज चल रहा है, तो यहाँ पे कोई क्लियर कोई भी व्यू नहीं बन रहा है कि बहुत बड़ा पोजीशन बना लिया बहुत प्रॉफिट बनेगा, ये ऐसा कुछ अभी बन नहीं रहा है। जब इस प्रकार का बनेगा तो मैं आपको ज़रूर अपडेट करूंगा कि मार्केट में किस प्रकार का मूव बन रहा है, या तो नीचे की साइड भी बन सकता है, ऊपर के साइड भी बन सकता है। तो जिस साइड का अगर मूव बनता है, और लॉन्गर टाइम फ्रेम के लिए मैंने प्रीवियस वीडियो आप चेक कर लीजिएगा, मैंने बता दिया है कि क्या सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस है, तो उसके लिए कोई आपको टेंशन की ज़रूरत नहीं है। बट छोटे टाइम फ्रेम में मैं रेगुलर बेसिस पे आपको अपडेट कर रहा हूँ, करता रहूँगा, और अच्छा मूव अगर कोई बनता है तो उसके बारे में भी मैं आपको अपडेट कर दूंगा। इस वीडियो को आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और लोगों के साथ शेयर कीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस प्रकार के एनालिसिस का और इस प्रकार के जो मार्केट में कैसे ट्रेड किया जाता है उसके बारे में उन्हें अवेयरनेस मिल सके। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।